दोस्तों, Pet Cutoff को लेकर के एक बार फिर से लगातार हंगामा छाया हुआ है चारों तरफ से, और साथ ही साथ यहाँ पर यूपीएसआई रिजल्ट को लेकर के दोस्तों यहाँ पर यूपीएसआई मैटर को लेकर के भी काफ़ी हंगामा छाया हुआ है। दोस्तों, हम बात करते हैं यहाँ पर कि आज लखनऊ में इको गार्डन में अभ्यर्थियों द्वारा फिर से जो है ये बात कही गई है और उन लोगों द्वारा जो है वकील को भी हायर किया गया है, और अगर बात नहीं बनी तो कोर्ट में याचिका भी दायर करना पड़ेगा और वकीलों से मुलाकात भी हुई है। यहाँ पे दोस्तों बता दें कि यहाँ पर पंद्रह तारीख को विशाल धरना का आयोजन किया गया है। जितने भी अभ्यर्थी लखनऊ के आसपास इस सिटी में या फिर डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, तो आप सभी लोग जो है पंद्रह तारीख को, पंद्रह मई को आप लोग सभी लोग इकट्ठा हुएँ lekhpal वैकेंसी को लेकर के, sorry UP triple S C P E T का जो कट ऑफ है उस कट ऑफ को लेकर के वहाँ पर बात होगी। इस बात में ये बात होगी कि अगर आपको इतना कट ऑफ रखना था तो आपने पहले ही क्लियर क्यों नहीं किया, क्योंकि ये कट ऑफ नहीं है, एक क्वालिफाइंग नेचर एग्जाम था, पीईटी होता है, जैसे टेट परीक्षा होता है तो पहले से पता है कि 55% या 60% क्वालिफाइंग मार्क्स होगा, तो इसी तरह से यहाँ पर पीईटी में भी आपको पहले से क्वालिफाइंग मार्क्स रखना चाहिए था। उसी के हिसाब से बच्चे पढ़ाई करते तैयारी में। अब उनको नहीं पता था कि seventy, sixty five, six, sixty two, sixty four cut off चला जाएगा। ये जो है आपको पहले से क्लियर करके रखना चाहिए था क्वालिफाइंग नेचर एग्जाम के लिए। अब रही बात lekhpal के लिए, तो अगर आप lekhpal में फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर आपको कट ऑफ बनेगा। lekhpal की परीक्षा में बैठेंगे तो वहाँ पर आपको आपकी कट ऑफ बनेगी, वहाँ पर आप जो है आपको जो है आपका सिलेक्शन अप डाउन होगा कट ऑफ के हिसाब से। बहुत ऐसे होनहार छात्र हैं, पढ़ने में अच्छे छात्र हैं, जिनका दो या तीन नंबर से रुक गए हैं इतने हाई कट ऑफ के चलते, जिससे कि उनका जो है करियर ख़राब हो सकता। मतलब कि काफ़ी दिनों से तैयारी कर रहे थे कि lekhpal वैकेंसी का चार पाँच साल से इंतज़ार कर रहे थे और है भी बहुत दिन बाद वैकेंसी आई है, तो सभी लोग की इच्छा थी। और बहुत सारे ऐसे छात्र जो कि इस परीक्षा में बैठ नहीं पा रहे हैं, बैठने से भी मतलब दूर हो गए हैं। इस बात को लेकर के काफ़ी नाराज़गी है। तो एट लीस्ट यहाँ पर बैठने का मौका देना चाहिए था सभी को, सभी को नहीं मतलब जो उस लेवल में एक ऐसा ऐसा क्वालिफाइंग नेचर रखना चाहिए था, ऐसा मार्क्स रखना चाहिए जिसमें लगभग लगभग बच्चे आ जाएं। और वहाँ पर जो भर्ती है, वैकेंसी है, वहाँ पर फाइनल कट ऑफ निकालना चाहिए था, जिससे क्या होता सब लोग बैठ जाते, एटलीस्ट सबको जो है टेंशन नहीं होती, सब लोग को तसल्ली हो जाती। दूसरी चीज़ यहाँ पर गर्ल्स का कट ऑफ जो है इतना हाई गई है, तो 64 ये कट ऑफ और बाकी सभी जितने भी कैटेगरी हैं सबसे गर्ल्स कैटेगरी कट ऑफ बहुत हाई गया है। ये भी एक शोचनीय विषय है। इस बात को लेकर भी काफ़ी लड़कियां जो है वहाँ पर प्रेशर में है, मतलब काफ़ी, और बोल रही हैं कि नहीं इको गार्डन में इकट्ठा होना है, जैसा कि मैं प्रीवियस जो वीडियो है उनको देख के बता रहा हूँ आपको। तो लखनऊ तो दोस्तों पंद्रह तारीख को लखनऊ में इको गार्डन में सबको इकट्ठा होना है। यूपीएसआई के बच्चे भी काफ़ी परेशान हैं क्योंकि जो मुन्ना भाई हैं पकड़े जा रहे हैं, बारह लोग एक साथ पकड़े गए हैं, छः लोग एक साथ पकड़े गए हैं। इस तरह से करके लगातार पकड़ा पकड़ी चालू है। अब देखते हैं आगे कितने लोग पकड़े जाते हैं, ये वैकेंसी क्लियर होती है या फिर नहीं होती है। बहुत सारे मुद्दे हैं। बाकी जो भी अपडेट होगी दोस्तों आप वीडियो के माध्यम से जरूर बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे थे Pankaj Edutech.